Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं घर और किचन से रिलेटेड कुछ ऐसे छोटे छोटे टिप्स लेकर आई हूँ जो आप सबको बहुत पसंद आने वाली है और लेडीज़ के लिए तो ये काफ़ी हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज का जो पहला टिप्स है वो है बैंगल्स को लेकर। बैंगल्स हो या फिर ऐसे थ्री पीस होते हैं, ये हम लेडीज़ बहुत सारे खरीद के रखते हैं घर में। जब कहीं पार्टी में जाना हो या कोई तीज त्यौहार होता है तब हम साड़ी या फिर ड्रेस की मैचिंग पहनते हैं। ज़्यादातर तो ऐसे ही पड़ा रहता है, लेकिन बहुत सारे बैंगल्स होने की वजह से इतने चूड़ी के बॉक्सेस नहीं होते हैं कि हम उसको अलग अलग रखें, तो एक साथ रखते हैं और जिसकी वजह से ये चूड़ियाँ एक दूसरे में टकराती है और फिर इसमें जो नग लगे रहते हैं, जो स्टोन लगे रहते हैं, वो निकल जाते हैं। और इनकी जो खूबसूरती होती है वो नग की वजह से ही होती है। अगर एक भी स्टोन या नग निकल गया तो फिर ये अच्छा नहीं लगता है, इनको हम पहन नहीं पाते हैं। घर में तो पहन भी सकते हैं लेकिन बाहर किसी पार्टी फंक्शन में पहन के नहीं जा सकते हैं, अच्छा नहीं लगेगा। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया तरीका बता देती हूँ कि अगर बहुत सारे बॉक्सेस हम नहीं खरीद सकते हैं या फिर हम नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप ले लें ये जो रबर बैंड आती है वो, ये पाँच रुपये में मार्केट में आसानी से मिल जाती है। तो जितने भी आपके पास बैंगल्स हैं उसके हिसाब से आप काफ़ी सारे खरीद सकते हैं। ये सस्ता पड़ता है और जब आप पैकेट खरीदेंगे तब तो और सस्ता पड़ेगा। और इस तरीके से बैंगल्स को जब रखेंगे, खासकर जो महंगे वाले हैं जिसमें स्टोन मोती लगे हुए हैं या काफ़ी ग्लिटर लगे हुए हैं जिसकी वजह से इसकी खूबसूरती है, तो उसको जब आप इस तरीके से रखेंगे तो ये सिक्योर रहेगा, टूटेगी भी नहीं और इसमें जो स्टोन लगे हैं, मोती लगे हैं, वो निकलेगी भी नहीं। और इसका एक और फ़ायदा है कि जब आप इस तरीके से रखेंगे बैंगल्स को तो फिर बड़े वाले बॉक्सेस में एक साथ भी ढेर सारी चूड़ी को, बैंगल्स को रख सकते हैं और वो टूटेगी नहीं, ना ही मोती निकलेंगे। अगला टिप्स है हरी मिर्च को लेकर। हरी मिर्च खाने में तो हर रोज़ इस्तेमाल होती है, लेकिन हरी मिर्च को कट करना काफ़ी मुश्किल लगता है। एक दो हरी मिर्च भी कट कर लें तो फिर कई लोगों को ना उंगलियों में सनसनाहट होने लगती है और काफ़ी देर तक जलन रहती है। चाहे कितने अच्छे से भी हाथ को धो लें फिर भी ये प्रॉब्लम होती ही है। और अगर घर में छोटे बच्चे हैं, जब हम उन्हें छूते हैं या फिर उठाते हैं तो उन्हें भी जलन होने लगती है। तो इस जलन को तुरंत दूर करने के लिए बहुत ही बढ़िया सा दो टिप्स बता देती हूँ। एक तो आप क्या करें, मिर्च कट करने के बाद अच्छे से साबुन से हाथ को धो लें और धोने के बाद सरसों तेल लगा लें। सरसों तेल अप्लाई करने से जो जलन होती है वो तुरंत ख़त्म हो जाती है। दूसरा तरीका है कि कोलगेट पेस्ट ले लें, जो आसानी से घर में मिल जाती है। तो हाथ को पहले अच्छे से धो लें मिर्च कट करने के बाद और उसके बाद कोलगेट पेस्ट को फिंगर पे अप्लाई करने के बाद एक मिनट के लिए मसाज कर लीजिए और मसाज करने के बाद फिर उसे अच्छे से साफ से धो लीजिए। धोने के बाद आप देखेंगे उसकी जो जलन है वो तुरंत दूर हो जाती है। बहुत ही बढ़िया और यूज़फुल टिप्स है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगला टिप्स है ट्रैवलिंग बैग को लेकर। इस तरह की जो ट्रॉली वाली ट्रैवलिंग बैग होती है ना, ये बहुत कम यूज़ होता है। साल छः महीने में कब कभी जाना होता है कहीं पे तभी यूज़ होता है, नहीं तो ऐसे पड़े रहते हैं। और इसको सुरक्षित रखना ज़रूरी रहता है क्योंकि धूल मिट्टी बैठ जाती है तो फिर इसे साफ़ करना भी मुश्किल होता है।
तो अगर कवर खरीदते हैं तो काफ़ी पैसे लग जाते हैं, तो क्यों ना फ्री के जुगाड़ से ही इसका कवर बनाया जाए, जिससे कि पैसे भी खर्च नहीं होंगे और ये धूल मिट्टी भी नहीं लगेगी, सुरक्षित भी रहेगा। तो पेटीकोट तो बहुत सारे होते ही हैं, हम लेडीज़ जब साड़ी पहनते हैं तो पेटीकोट जो पुराना होता है ये ऐसे ही बेकार पड़ा रहता है, ज़्यादातर तो फेंक देते हैं। तो फेंकने के बजाय आप इसका कवर बना सकते हैं, वो भी ज़ीरो कॉस्ट में। तो जितने भी ट्रैवलिंग बैग है या फिर कोई भी बैग का अगर कवर बनाना चाहते हैं तो पुराना पेटीकोट ले लीजिए और एक तरफ से इसको हमें बंद कर देना है। तो जिधर बेल्ट लगी रहती है, नारा लगा रहता है, तो पहले तो आप उल्टा कर लीजिए पेटीकोट को और उल्टा करने के बाद हमें गांठ लगा देनी है, जिससे कि एक तरफ से ये पूरी तरह से बंद हो जाए, जिससे धूल मिट्टी भी नहीं जाएगी। जब निकालना हो तब इसको खोल लीजिए, पर ऐसे इसको बंद करके रखना है। और बंद करने के बाद इसको सीधा कर लीजिए और सीधा करने के बाद इसको कवर चढ़ा दीजिए। अगर बड़ा वाला बैग है तो ऐसे ही कवर चढ़ा दीजिए, लेकिन अगर छोटा वाला बैग है तो आप चाहे तो नीचे भी आप देखेंगे कि एक चौड़ी सी पट्टी दी रहती है, हल्का सा कट लगा के इसमें भी आप नारा लगा दें और इसको भी आप बांध सकते हैं। कवर चढ़ाने के बाद इसको भी बांध दीजिए, जिससे कि दोनों तरफ से बंधा हुआ रहेगा तो बैग पूरी तरह से पैक रहेगी, धूल मिट्टी जरा सी भी नहीं लगेगी। और इस तरह से कवर चढ़ाने के बाद आप कहीं पर भी इसको रख सकते हैं, कबट के अंदर रख दीजिए या फिर कबट के ऊपर रख दीजिए या कहीं पर भी एक जगह ऐसे लगा के रख सकते हैं, तो धूल मिट्टी नहीं लगेगी और आपका बैग भी सुरक्षित रहेगा। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला टिप्स जो है वो पेन को लेकर है। बच्चे के हाथ में अगर गलती से भी पेन मिल जाती है तो बच्चे अपने हाथ पे, पैर पे, चेहरे पे ऐसे घिस लेते हैं, पेन से पेन का दाग लगा लेते हैं। या फिर बड़ों के भी कई बार होता है कि जल्दी जल्दी में फ़ोन नंबर हाथ पर ही लिख लेते हैं और फिर बाद में उस इंक को छुड़ाते हैं, मिटाते हैं तो वो नहीं मिटती है, बल्कि वो और लग जाती है। तो इसको छुड़ाने का बहुत ही बढ़िया तरीका बता देती हूँ। बड़े लोग तो साबुन से या फिर किसी भी चीज़ से घिस के इसको साफ़ कर लेते हैं, लेकिन बच्चों को अगर हम ज़्यादा घिसते हैं तो उनकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट होती है, कोमल होती है, तो उन्हें प्रॉब्लम होने लगती है, जलन होने लगती है। तो इसके लिए बहुत ही आसान तरीका है कि आप ले लें कोलगेट पेस्ट और जहाँ पर भी बच्चों ने पेन से लिख लिया है वहाँ पर लगा दीजिए और लगाने के बाद हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इसको अच्छे से मसाज करने हैं। आप देखेंगे कुछ ही सेकंड में सारे ही पेन के दाग निकल जाते हैं। फिर पानी से धो दीजिए या फिर कपड़े को गीला करके और पोंछ दीजिए। ये बहुत ही बढ़िया और आसान सा टिप्स है। चाहे बच्चों ने कितना भी हाथ पे, पैर पे लिख लिया हो, आप कुछ ही मिनटों में उसको साफ़ कर सकते हैं, वो भी बिना किसी दिक्कत की। क्योंकि बच्चों को अगर साबुन या ज़्यादा शैम्पू इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें प्रॉब्लम होती है या ज़्यादा घिसते हैं तो दिक्कत होती है। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है। अगला टिप्स है तवा को लेकर। नॉनस्टिक तवा हो या फिर लोहे वाली तवा, अगर हम इसे अच्छे से साफ़ नहीं करते हैं तो आप देखेंगे धीरे धीरे ना एक कालापन सी बैठ जाती है, खासकर साइड से।
किनार से एक कालापन बैठती है और उसके बाद चाहे कितने अच्छे से भी साफ़ कर ले, वो साफ़ नहीं होती है। लोहे वाली तवा को तो फिर भी किसी भी चीज़ से घिस के हम साफ़ कर लेते हैं, लेकिन नॉनस्टिक वाली तवा को ज़्यादा घिस नहीं सकते हैं। तो फिर उसमें जो ऑयल जमा हो जाती है, जब हम पूरी या पराठे या रोटी बनाते हैं तो वो ऑयल धीरे धीरे निकलती है और वही खाने के द्वारा हमारे पेट में जाती है। जो कालापन होता है वो पेट में जाती है और ये बीमारी का रूप ले सकती है। तो अब हम किस तरीके से इसको साफ़ करें, तो गैस ऑन कर ले और गैस ऑन करने के बाद जहाँ पर भी कालापन बैठा हुआ है, जो जमा है, जो जला हुआ है, वहाँ पे पाउडर का छिड़काव करना है। गैस ज़्यादा मतलब तेज़ नहीं रखिएगा, लो फ्लेम पे रखना है इसे। और जैसे ही तवा हीट हो जाए गैस बंद कर दीजिए और पाउडर छिड़काव करके कॉटन की मदद से इसे हमें साफ़ कर लेना है। जितना भी ऑयल इसके अंदर जमा हुआ है वो सब निकल जाएगी, पाउडर सारे ऑब्जर्व कर लेगी। अगर लोहे की तवा है तो जैसे ही आप इस ट्रिक को अपना लेते हैं तो उसके बाद किसी भी नोकीली चीज़ से इसको साफ़ भी कर सकते हैं। लेकिन अगर नॉनस्टिक पैन है तो आप क्या करें, सिर्फ पाउडर का छिड़काव करने के बाद कॉटन की मदद से इसको साफ़ कर लें और उसके बाद सूखे स्क्रबर से, जो भी स्क्रबर आप बर्तन धोने के लिए यूज़ करते हैं वो सूखा होना चाहिए और हल्के हल्के हाथों से उसको रगड़ लीजिए और उसके बाद फिर पानी से साफ़ कर लीजिए। तो इस तरीके से बहुत अच्छे से तवा साफ़ हो जाती है और जो भी गंदगी होती है, जो कालापन होता है वो भी निकल जाता है और आप सुरक्षित भी रहते हैं। ये बहुत ही बढ़िया और आसान सा उपाय है। अगर लोहे की तवा है तो किसी भी नोकीली चीज़ से या फिर चम्मच से आप उसे साफ़ कर सकते हैं। तो ये जो मेरा पिलर है ये ख़राब हो गया है तो इसलिए मैं इससे साफ़ की हूँ। आप देख सकते हैं तवा कितने अच्छे से साफ़ हो गई है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। इस तरीके से तवा साफ़ भी हो जाती है क्योंकि तवा गर्म रहती है इस वजह से, और जो भी कालापन जो बैठा हुआ है, जो ऑयल उसमें जमा हो गई है, वो भी पाउडर के द्वारा निकल जाती है, पाउडर ऑब्जर्व कर लेती है। तो कैसा लगा आपको ये टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Bye bye, take care.